जब हमारी उमर कम होती है, हम अपने टीनेज में होते हैं, तो सबसे ज़्यादा चांसे होते हैं हमारी हाइट के बढ़ने का आप लोगों को मैं बता दू कि जो हमारी बोन्स होती है, वो बोन्स जब हमारी खिचती है तब हमारी हाइट बढ़ती है हमारी body में एक hormone release होता है जिसे बोलते ही growth hormone growth hormone क्या करता है आपकी muscles को और आपकी bones को बढ़ने में मदद करता है मैं आपको दिखाता हूँ जब भी हमारी body में growth hormone की अधिकता होती है तो होता ये है कि हमारी height तेजी से बढ़ती है हमारी bones के जो ends होते हैं वो और ज़्यादा खिचते हैं जिससे हमारी height बढ़ने लगती है क्या होता है जो हमारी muscles के tissues होते हैं और जो हमारे bones के tissues होते हैं वो खिचते जाते हैं और जो उपर वाला tissues को नीचे से धका देते जाते हैं जिससे हमारी body में जो tissues होते हैं और ज्यादा growth होते हैं और हमारी हड़ी थोड़ी सी बड़ी होने लगती है टाइम के साथ में जिससे हमारी height बढ़ती है। तो आप लोगों को ये सबसे पहले समझना होगा कि कैसे हम अपनी growth hormone को बढ़ाएं। मैंने बहुत सारे वीडियो में बताया है कि growth hormone बढ़ाएं बिना आप अपनी height नहीं बढ़ा सकते हो। देखो एक चीज़ को आपको ध्यान रखना होगा कि जब भी हड़ी हमारी बढ़ती है उतना ही जादा हमारा cartilage बढ़ेगा, cartilage के बढ़ने से ही हमारी height बढ़ने वाली है। तो growth hormone को कैसे बढ़ा है आज के वीडियो में बात करेंगे तो time को waste नहीं करते हैं सबसे पहले अपनी tip पर आते हैं देखे height बढ़ाने के लिए जो सबसे जरूरी चीज़ है वो है vitamin D आप लोगो जान के हरानी होगी कि जो हमारी bones है वो vitamin D की वज़े से ही growth को बढ़ा पाती ह हैं लंबाई को बढ़ा पाती है जिससे हमारी height बढ़ती है तो vitamin D के लिए सबसे अच्छा जो source है वो है sunlight सुबे सुबे की जो sunlight होती है इससे अच्छा कोई source नहीं है आपकी body में vitamin D को produce करने का सुबे सुबे सो के उटो ये जो timing में आपको बता रहा हूँ 6-8 बजे के बीच में ये जो इस time की हलकेल की धूप होती है ये आपके लिए बहुत अच्छी है आपकी body में vitamin D बढ़ाएगी height बढ़ाने के लिए बहुत अच्छी चीज है उसके बाद में आप लोग को ये भी ध्यान रखना है कि देखो vitamin D बढ़ाने के लिए body में केवल sunlight ही important नहीं है आप अपनी body को active रखना होगा जितने भी active लोग है उनकी height बढ़ने में आसानी होती है अगर आप घर में बैठे आराम करोगे तो आपकी body बहुत stable हो जाएगी जो भी hormones produce होने है वो नहीं हो पाएंगे तो ये बात का ध्यान रखना कि अगर अपनी body को आप लोग हमेशा motion में निच रहा है या फिर आप लोग अगर dumbbell से भी workout करते हो जिसमें आप लोग ज़्यादा resistance का इस्तमाल कर रहे हो ताकत का इस्तमाल कर रहे हो इन सभी चीजों को करने से हमारी body में human growth hormone बढ़ता है और यही hormone हमें बढ़ाना है ज़्यादा परिशान नहीं होना है कि एवल ये hormone अगर हम बढ़ा लें तो हमारी height अपने आप बढ़ने लगती है उसके साथ में next अपनी tip की बात करते हैं देखो ये बात का ध्यान रखना कि ये जो hormones है ये बनते कैसे हैं हमारी body काम कैसे करती है जब तक हम अच्छी diet नहीं लेते हैं तो diet आपकी अच्छी होनी चाहिए और अगर आपको इस hormone को बढ़ाना है लंबाई को बढ़ाना है अपनी तो सबसे जरूरी चीज़ है protein लेना देखो protein बहुत important चीज़ है height बढ़ाने के लिए height बढ़ाने के लिए आपको protein लेना है ज्यादा से ज्यादा मातरा में आप लोग ले सकते हैं eggs में बहुत protein होता है उस इसके साथ में आप लोग चिकन इस्तमाल कर सकते हैं साथ में vegetarian के लिए आप लोग सोया भीन ले सकते हैं जो लोग vegetarian है उसमें high protein होता है साथ में monkey दाल में भी high protein होता है high protein लोगे अपने आप आप लोग को दिखेगा कि आपकी height increase हो रही है और सबसे best result के लिए आप लोग काह आप मिलता है चितरा मिलता है हरण मिलता है मतलब वो सारे आयूरवेदी के तत्व मिलते हैं जो आपकी height को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं और ये पूरी तरह से natural ingredient से बना है जो भी herbs होते हैं उनको मिला के ये बनाया जाता है जो आपकी height के लिए ब के प्शूल को मैं आपको ये भी बता देता हूँ इसका आप लोग रोज एक केप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग को के के काफिसुल का इस्थमाल करना है, वो हल्के गुंगुने ज्लस दूद के साथ में करना है, आपसे बाद तो कैसे इस्टमाल करना है लेना है, आप लोग को एक फीज़न ने बाउडर रेना है, और इसको हलके गुनगुने पानी में मिला के आप लोग को इसको अच्छे से मिलाना है और फिर इसको पी जाना है इससे आप लोग देखोगे कि आपकी height increase होने में मदद मिलेगी, आपकी body की growth होने में मदद मिलेगी इसका आप लोग daily इस्तिमाल कर सकते हैं इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि चाहे girl हो चाहे boy हो दोनु ही इसका इस्तिमाल कर सकते हैं मैं आप लोग को काहन आयलवेदा के height king का link के description में दे दूँगा तो एक बाद उसे जाके check out जरूर कर लेना तीन से चार मनत का अगर आप लोग course करते हैं साथ में जो tips बताईगे इनको follow करते हैं तो आपकी height धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाएगी उसके बाद में हम बात करते हैं अपनी next tip की जो की है improve your posture देखो अगर आप अपने posture को improve कर लेते हो ना तो height बढ़ाने का ये सबसे असान तरीका है क्या करना है आप लोग को जब भी आप लोग चल रहे हो एकड़म straight चलो अपने कंदों को जुका के मत चलो जब भी आप लोग बैट रहे हो अपनी body को bend करके मत बैटो अपनी body को जुका के मत बैटो सीधा एकड़म बैटो तो इससे आप लोग के height में बहुत ज़्यादा benefit मिलेगा रात में सोते समय बहुत लोग क्या करते हैं body को एकदम मोल के सोते हैं तो ऐसे नहीं सोना है अगर आपको अपनी height बढ़ानी है तो कुछ time आप लोग एकदम सीधा सोना शुरू कर दो या अगर आप करवट भी ले रहो तो अपने पैरों को straight रखो इससे होगा क्या आपका posture बहुत अच्छा होगा और आपको height बढ़ने में मदद मिलेगी साथ में ये सारी चीजों का आप ध्यान रखोगे तभी आपकी height बढ़ पाएगी ऐसे ही और भी informative वीडियो देखने है स्क्रीन पर वीडियो देख रहे होंगे किसी भी वीडियो पर क्लिक करके आप लोग यहीं से वीडियो को देख सकते